coronavirus का कहर तेजी से पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले रहा है। लाख कोशिशों के बाद भी कोविड 19 के मामले कम होने का नाम नहीं ले रहे। इसी को रोकने के लिए सरकार लगातार lockdown बढ़ा रही है। फिलहाल lockdown को 31 मई तक लागू किया गया है। lockdown की वजह से सबसे ज़्यादा दिक्कत में अगर कोई आया है तो वो है प्रवासी मजदूर। प्रवासी मजदूरों के लिए सरकार तो प्रयास कर ही रही है, लेकिन इस संकट की घड़ी में उनके लिए मसीहा बनकर सामने आए हैं बॉलीवुड एक्टर sonu sood. पिछले कुछ समय से बॉलीवुड एक्टर sonu sood सोशल मीडिया पर चर्चा में चल रहे हैं। आमतौर पर फिल्मों में विलन के रोल में नजर आने वाले sonu sood कुछ दिनों के अंदर ही असल जिंदगी में सुपर हीरो बन गए हैं। वो lockdown फेज में उन वर्कर्स की मदद कर रहे हैं जिन्हें अपने घर पहुंचने में दिक्कत हो रही है। वर्कर्स उनसे Tweet कर मदद मांग रहे हैं और एक्टर उनकी मदद के लिए आगे आ रहे हैं। सोनू लगभग हर एक शख्स का जवाब दे रहे हैं और उन्हें इस बात की तसल्ली भी दे रहे हैं कि वो जल्द से जल्द उनकी मदद करेंगे और उन्हें उनके घरों तक पहुंचाएंगे। सोशल मीडिया पर लोग उनकी तारीफ करते नहीं थक रहे। कोई उन्हें मसीहा कह रहा है तो कोई भगवान, कोई रियल हीरो तो कोई सुपर हीरो कहकर बुला रहा है। अब तक sonu sood हजारों प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक पहुंचा चुके हैं। हर तरफ sonu sood के काम की सराहना हो रही है। वहीं अब बिहार में उनकी मूर्ति बनाने तक की बात सामने आई है। sonu sood की दरियादिली को लेकर हर कोई उनकी तारीफ कर रहा है। लोग उनकी तारीफ करते नहीं थक रहे। कोई उनके लिए कविता लिख रहा है तो कोई उन्हें भगवान का दर्जा दे रहा है। वहीं अब हाल ही में एक शख्स ने sonu sood की नेकदिली से खुश होकर Tweet किया, जिसमें उन्होंने बताया कि बिहार के सिवान जिले में उनकी मूर्ति बनवाने की लोग तैयारी कर रहे हैं। एक शख्स ने Tweet करते हुए सोनू को टैग करते हुए लिखा, बिहार का जिला सिवान जहां लोग आपकी मूर्ति बनवाने की तैयारी में हैं। सलाम सर, बहुत बहुत प्यार आपको। शख्स के इस Tweet का जवाब देते हुए sonu sood ने लिखा कि भाई उस पैसे से किसी गरीब की मदद करना। sonu sood के इस Tweet पर लगातार यूजर्स रिएक्ट कर रहे हैं। अब sonu sood को लेकर बॉलीवुड एक्टर अजय देवगन ने भी Tweet किया है और उनके इस काम की तारीफ की है। sonu sood ने भी अजय देवगन के Tweet पर रिप्लाई किया है। अजय देवगन ने sonu sood के काम की तारीफ करते हुए Tweet किया था, आप प्रवासी श्रमिकों को सुरक्षित उनके घर वापस भेजने जैसा संवेदनशील काम कर रहे हैं, वो काबिले तारीफ है। ईश्वर आपको खूब ताकत बख्शे। इस Tweet पर सोनू ने रिप्लाई करते हुए लिखा, शुक्रिया भाई, आप लोगों के शब्दों से मुझे और ताकत मिलेगी और मुझे दूसरे लोगों को उनके परिजनों तक पहुंचाने के लिए उत्साह मिलेगा। ढेर सारा प्यार। sonu sood लगातार प्रवासी श्रमिकों की मदद कर रहे हैं और उन्हें उनके घर पहुंचाने की भरपूर कोशिशों में लगे हुए हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.